Hello everyone, welcome back on my channel Nutan online study. आज हम अपनी इस वीडियो में पढ़ रहे हैं जीन Piaget की cognitive development की जो उन्होंने थियरी दी थी, जिसे हिंदी में Piaget का संज्ञानात्मक विकास कहते हैं, उसके बारे में आज हम अपनी इस वीडियो में पढ़ेंगे। इसके पहले हमने बहुत सी थियरी पढ़ चुकी है और उस थियरी की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सेंड कर दूंगी, जहां पे हमने पहले ही ऑलरेडी फाइव और सिक्स थियरी जो है हमने इम्पॉर्टेंट जो थियरी है वो पढ़ चुकी है। अगर आपको इसका PDF चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, आपको इसका PDF भी मिल जाएगा। मेरा एक दूसरा चैनल है जिसका नाम है lesson plan corner. अगर आपको PDF चाहिए तो आप उस चैनल को आप उस चैनल को मेक श्योर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पे आपको इसके PDF भी मिल जाएंगे, सारे वीडियोस के PDF आपको उस चैनल पे मिल जाएंगे। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं कि Piaget की cognitive development यानी संज्ञानात्मक विकास क्या था। जीन Piaget, इनका जन्म स्विट्ज़रलैंड में 1800 की शताब्दी में हुआ था। जीन Piaget ने अपनी जो एजुकेशन है वो बायनेट इंस्टीट्यूट से कंप्लीट किया थे। जीन Piaget स्विस के साइकोलॉजिस्ट थे और जेनेटिक एपिस्टेमोलॉजिस्ट भी रह चुके हैं। इनका जो इन्होंने cognitive development की जो थियरी दी थी, संज्ञानात्मक विकास की जो इन्होंने थियरी दी थी, वो बहुत ही ज़्यादा फेमस हुई थी और ये थियरी उन्होंने बच्चों के वृद्धि और विकास के ऊपर किया था। यह थियरी जीन Piaget ने अपने ही तीन बच्चों के ऊपर किया था, उन पर उन्होंने गहरा ऑब्जर्वेशन किया और ये थियरी उन्होंने दी थी। यहाँ पे देखिए जीन Piaget स्कीमा देखिए, assimilation क्या है, equilibrium क्या है, disequilibrium क्या है, accommodation क्या है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टेजेस यानी कॉग्निटिव जो डेवलपमेंट के स्टेजेस। अब देखिए यहाँ पे मैं आपको पहले ही थोड़ा सा इसके बारे में बता देती हूँ, जिससे कि आपको समझने में आसानी हो सके कि बेसिकली स्कीमा क्या होती है। स्कीमा क्या होती है, ये एक धारणा होती है, धारणा जो एक हम अपने दिमाग में बना लेते हैं किसी के बारे में, जैसे सोच बना लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे अगर हम एक छोटे बच्चे को अगर हम एक डॉग दिखाते हैं कि ये डॉग है, ठीक है, तो वो बच्चे ने स्कीमा तैयार, बच्चे के दिमाग में स्कीमा तैयार हो जाता है, ठीक है, कि ये जो डॉग है ऐसा दिखता है।
देखिए यहाँ पे असिमिलेशन है, हमने बता दिया कि ये डॉग है। अब बच्चे ने उसको देख लिया कि डॉग छोटा है, उसके फर हैं, उसके चार जो हैं पैर हैं, इस तरीके से उसने असिमिलेट कर लिया, असिमिलेशन कर लिया, ठीक है, धारणा तैयार हो गई। सेकंड क्या है, equilibrium. अब कोई दूसरा डॉग वो है देख लेता है, तो जो डॉग देखता है तो उसमें भी वही सारे जो गुण हैं जो उसने पहले डॉग में देखा था वो उसको नज़र आता है। तो यहाँ पे एक तरीके से बैलेंस वाली कंडीशन रहती है कि वही जो स्कीमा उसके जो दिमाग में था कि डॉग ऐसा होता है, तो इस डॉग को देख के भी उसको लगता है कि हाँ ये भी क्या है, it is a dog, it is still a dog, ठीक है। थर्ड क्या होता है, अगर उसने कोई तीस एक अलग तरीके का डॉग देख लिया, अब अलग तरीके का डॉग देख लिया तो वो डाउटफुल कंडीशन हो जाती है। यहाँ पे जो है डिसबैलेंस की कंडीशन खड़ी हो जाती है, क्योंकि जिस तरीके का स्कीमा उसके दिमाग में बना था, धारणा बनी थी कि डॉग ऐसा होता है, ये डॉग उससे डिफरेंट है, तो यहाँ पे क्या है, disequilibrium हो गया। Is it a dog, doubtful है, यानी थोड़ा सा उसके मन में डाउट आ गया कि क्या ये भी एक डॉग है। फिर उसे समझा दिया गया कि हाँ डॉग ऐसे होते हैं, इस तरीके के डॉग भी होते हैं। फोर्थ कंडीशन होती है जब उसको जो स्कीमा है, उसको जो उसके मन में, जो उसके जो दिमाग में एक स्कीमा थी एक डॉग को लेकर, वहाँ पे पहले क्या हुआ, disequilibrium आया, यानी इनबैलेंस आया। फिर उसको जब समझ में आ गया, फिर एक नई इंफॉर्मेशन ऐड हो गई, नई इंफॉर्मेशन ऐड हो गई कि हाँ डॉग इस तरीके के भी होते हैं, तो वो कंडीशन कहलाती है accommodation, ठीक है। तो ये बेसिकली स्कीमा होता है, ठीक है, जिसको हमने डायग्राम के थ्रू पढ़ लिया है। अब यहाँ पे आप लोग देखिए स्कीमा, स्कीमा क्या होते हैं, यहाँ पे देखिए थ्री बेसिक कंपोनेंट्स जो हमने पढ़ा है। स्कीमा जैसे मैंने आपको बताया, स्कीमा एक धारणा जो हम अपने मन में बना लेते हैं। जैसे हमने बच्चे के बारे में बताया कि बच्चा ने इस तरीके का डॉग के बारे में स्कीमा तैयार कर लिया था कि डॉग इस इस तरीके का होता है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख लिए हिंदी में भी अगर आपको जानना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए for example a child may have schema, यही हमने अभी जो डायग्राम के थ्रू पढ़ा है, वो डॉग और वो जो बच्चे की कहानी मैंने आपको बताया, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, ये देखिए वही है जो हमने अभी थोड़ी देर पढ़ा है। असिमिलेशन क्या होता है, यहाँ पे देखिए असिमिलेशन क्या होता है। असिमिलेशन क्या होता है कि जब बच्चे को हमने बता दिया कि जो है डॉग इस तरीके का होता है, उसके जब हमने बच्चे को बता दिया कि ये डॉग है, तो उसके मन में एक असिमिलेशन, उसके मन में एक धारणा तैयार हो जाती है कि जो है डॉग इस इस तरीके का नज़र आता है। ये कंडीशन क्या कंडीशन होती है, assimilation. accommodation में क्या होती है, जब उसके दिमाग में disequilibrium होता है, इनबैलेंस होता है और उसके दिमाग में एक नई इंफॉर्मेशन ऐड हो जाती है, पुरानी स्कीमा हट जाती है और नई जो है इंफॉर्मेशन ऐड हो जाती है, वो कंडीशन कहलाती है accommodation, ठीक है।
तो ये हमने पढ़ लिया क्या होता है equilibrium और accommodation, assimilation, ये सब क्या होता है हमने देख लिया, ठीक है। अब स्टेजेस हम लोग देखेंगे कि स्टेजेस कौन-कौन सी होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे बर्थ से लेकर दो साल तक के बच्चों का फर्स्ट यहाँ पे स्टेज को क्या कहते हैं, sensorimotor stage कहते हैं। इसमें मेजर कैरेक्टरिस्टिक्स देखिए, जो बच्चा होता है वो क्या करता है, यहाँ पे वर्ल्ड को, संसार को अपने मोमेंट्स के, अपने सेंसेशंस के थ्रू वो जानता है। जैसे आंखों से वो दुनिया देखता है, चलता है, कोई चीज़ें टच करता है, यानी अपने सेंसेस, अपनी इंद्रियों को यूज़ करके वो कोई नई चीज़ें, नई इन्फॉर्मेशन सीखता है, नया ज्ञान सीखता रहता है, ठीक है। यहाँ पे जैसे कि वो नए नए एक्शन सीखता है, ग्रास्पिंग, ठीक है, कोई चीज़ खाना पीना, देखना सुनना, ठीक है, अपने सेंसेस के थ्रू वो सीखता है, ठीक है। तो दे रियलाइज, उनको क्या लगता है कि जो भी उनके एक्शन है, जो भी काम वो कर रहे हैं, उससे ही क्या हो रहा है, ये समस्त वर्ल्ड चल रहा है, या तो जो चीज़ें चल रही है वो उनके ही एक्शन के, यानी बच्चे के ही एक्शन के थ्रू चल रही है, ऐसा नहीं लगता है, ठीक है। अब अर्लीस्ट स्टेज में क्या होता है कि जो stages of cognitive development, infants and toddlers acquire knowledge through sensory experience and manipulating objects. Sensory के थ्रू वो अपना कोई भी चीज़ें सीखते हैं, ठीक है, सेंस के ज़रिए कोई भी चीज़, इंद्रियों के ज़रिए कोई भी चीज़ें सीखते हैं। A child entire experience at the earliest period of this stage occur through basic reflexes, sensor and motor responses, ठीक है। It is during the sensorimotor stage that children go through a period of dramatic growth and learning. इस ही अवस्था में जो बच्चे होते हैं वो क्या करते हैं, उनका विकास होता है, ठीक है। और जो बच्चे होते हैं वो क्या करते हैं, एनवायरनमेंट से, उनके आसपास के वातावरण से इंटरेक्ट करते हैं और अपने उन क्या करते हैं, नई नई लोग क्या करते हैं, खोज करते रहते हैं, ठीक है, about how the world works. The cognitive development that occurs during this period takes place over a relatively short period of time and involves a great deal of growth. Children not Children not only learn how to perform physical actions such as crawling and walking, they also learn a great deal about language from the people with whom they interact. यानी कि बच्चों का केवल यहाँ पे विकास, यानी उन लोग चलना और रेंगना ही केवल नहीं सीखते हैं, बल्कि वो लैंग्वेज लर्निंग भी यहाँ पे सीखते हैं जिससे वो इंटरेक्ट करते हैं, ठीक है। आसपास के लोगों से इंटरेक्ट करना, उनसे बातचीत करना भी वो सीखते हैं, जिस तरीके जिससे वो अपने लैंग्वेज यानी अपनी जो भाषा है उसको भी, उनका भी विकास होता है।
Piaget also broke this stage into a number of different sub-stages. It is during the final part of the sensorimotor stage that early representation thought emerges. ठीक है, बाद में वो धीरे धीरे उनकी विचार की जो शक्ति होती है वो धीरे धीरे करके उसमें भी वृद्धि होती जाती है। ठीक है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं स्टेज, स्टेजेस। देखिए स्टेजेस किस तरीके से zero, zero to two year में ये sensorimotor stage कहलाता है, और दो से सात जो ईयर है वो preoperational stage कहलाता है। Seven, uh, to eleven year concrete operational stage होता है, और बारह से ऊपर का जो एज होता है वो क्या कहलाता है, फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज। अब हम सेकंड देखते हैं द preoperational stage, जो कि होता है दो से लेकर सात साल तक। यहाँ पे क्या होता है कि जो बच्चे होते हैं वो सिंबॉलिकली, यानी कि, कि, कि कोई चीज़ को दिखाकर, कोई सिंबल को दिखाकर वो क्या करते हैं, कोई चीज़ बताना, बताना शुरू कर देते हैं, पिक्चर्स को रिप्रेजेंट करके बताना शुरू कर देते हैं। ठीक है, यहाँ पे क्या होता है, जो बच्चे होते हैं दो से, दो से जो ऊपर साल के जो बच्चे होते हैं, अगर कोई चीज़ दिखाते हैं, जैसे कि हम उनको दिखाते हैं कोई चीज़, कोई अगर हम जैसे कि अगर हम उनको कोई फ्रूट दिखाते हैं तो उसका फ्रूट वो याद कर लेते, फ्रूट का जो जो साइज़ होता है, शेप होता है, उसके ज़रिए वो क्या करते हैं, वो चीज़ को वो समझते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, children at this stage tend to egocentric and struggle to see thing from, from the perspective of others. यहाँ पे जो बच्चे होते हैं उनमें थोड़ी सी अहम की भावना भी क्या हो जाती है, पैदा हो जाती है। While they are getting better with language and thinking, they still tend to think about things in very concrete terms. यद्यपि जो उनकी जो लैंग्वेज होती है, थिंकिंग होती है, उसमें विकास हो जाता है, बट क्या होता है फिर भी वो कई कई चीज़ों में अभी भी क्या होता है, उनको स्ट्रगल करना पड़ता है। The foundation of language development may have been laid during the previous stage, but it is the emergence of language that is one of the major hallmark of the pre-operational stage of development. Children become much more skilled at pretend play during this stage of development, yet continue to think very concretely about the world around them. यहाँ पे बच्चे क्या होते हैं, खेलना कूदना यहाँ पे वो बच्चे लोग सीखना शुरू कर देते हैं। जो बच्चे होते हैं वो क्या करते हैं, स्ट्रगल करते हैं लॉजिक, मतलब उनका जो, अ, अ, जो लॉजिक, मतलब किसी चीज़ में जो लॉजिक लगाना होता है या तो किसी चीज़ को अच्छी तरीके से सो, सोचना समझने में उन लोग इतने ज़्यादा अभी तरीके से परिपक्व नहीं होते हैं, तो स्ट्रगल करते हैं। जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल दिया गया है, जैसे कि एक बच्चा है, दो साल के ऊपर के बच्चे की बात यहाँ पे बताई गई। जैसे कि अगर बच्चे को सेम अगर मिट्टी की यहाँ पे देखिए गोलियाँ खेलने को दी जाती है, ठीक है, तो दोनों भी अगर सेम है, दोनों भी का भी साइज़ क्या है, सेम है, लेकिन एक जो है, अ, एक जो गोला है, एक जो है गोल बॉल के शेप में है और दूसरे को अगर हाथ से प्रेस करके पैन केक का उसको शेप दे दिया जाए तो बच्चा क्या करेगा, पैन केक वाले शेप को चूज़ करेगा, क्योंकि उसे क्या लगेगा कि उसका साइज़ बड़ा है। यहाँ पे क्या है, बच्चे की जो लॉजिक है, सोचने की क्षमता उतनी नहीं होती है, ठीक है, तो वो केवल जो चीज़ देखता है उसी चीज़ को वो सही समझ लेता है। उसे क्या लगेगा कि जो चीज़ पैन केक, जैसे जैसे पैन केक का अगर उसको साइज़ दे दिया गया तो वो बड़ा शेप हो गया, तो उससे क्या लगेगा कि ये बड़ा शेप है तो वो उसी को चूज़ करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या सीखा कि जो बच्चे होते हैं वो उनका जो विकास तो हो जाता है पर फिर भी अभी वो स्ट्रगल कर रहे होते हैं कई सारी चीज़ों में, अभी भी उनमें उतनी समझ नहीं आई होती है। थर्ड यहाँ पे देखिए कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज, ठीक है। While children are still very concrete and literal in their thinking at this point in development, they become much more adept at using logic. यहाँ पे थोड़ी बहुत उनकी जो सात से ग्यारह साल के बच्चे की बात की जा रही है, यहाँ पे जो होता है जो लॉजिक, कोई चीज़ का लॉजिक लगाने में वो थोड़े बहुत यहाँ पे उनकी वृद्धि हो जाती है, ठीक है। The egocentrism of the previous stage begins to disappear. अब जो उनके इसमें अहम की जो भावना होती है, ईगो की, जो ईगोसेंट्रिक थे पहले वाले स्टेज में, वो यहाँ पे आते आते ख़त्म हो जाता है, ठीक है। और जो बच्चे हैं वो कोई भी चीज़ को लेकर थोड़ी ज़्यादा सीरियस हो जाते हैं और अच्छी तरीके से कोई भी चीज़ के बारे में सोच या समझ सकते हैं। फोर्थ देखिए फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज, बारह साल से ऊपर के बच्चे की बात की गई है। The final stage of Piaget theory involves an increase in logic. यहाँ पे बच्चे की जो लॉजिक है, सोचने की जो क्षमता होती है वो बढ़ जाती है। The ability to use deductive reasoning and an understanding of abstract ideas, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चा क्या होता है, थोड़ा ज़्यादा, यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा नहीं, यहाँ पे पहले की अपेक्षा ज़्यादा अच्छी तरीके से और एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज़, ठीक है, और रीजनिंग पावर उनकी बढ़ जाती है। At this point people become capable of seeing multiple potential solution to problem and think more scientifically about the world around them. यहाँ पे जो बच्चे होते हैं अब उनके जो, जो क्षमता होती है, बौद्धिक क्षमता, वो बढ़ जाती है। वो अब कोई भी चीज़ों को ज़्यादा साइंटिफिकली जो है क्या करते हैं, सोचने लग जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम लास्ट देख लेते हैं एजुकेशन इम्प्लीकेशन आपको मिलेगी नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है, देखना ना भूलिए सेकंड पार्ट में। Bye bye and take care.